बीजेपी chattisgarh के मुख्य प्रवक्ता विधायक अजय चंद्राकर ने गुरुवार को धमतरी जिला पंचायत की बैठक में एक जनपद सदस्य द्वारा बैठक में ही अपने ऊपर केरोसिन डालने की घटना पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि जो आज तक कभी नहीं हुआ है वो सब अब हो रहा है। जितने अनैतिक कार्य कांग्रेस शासन में हुए हैं उतने अनैतिक कार्य कभी नहीं हुए हैं। केंद्र सरकार द्वारा भेजी गई पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि को दलगत आधार पर वितरित करना कांग्रेस की संकीर्ण, लालची, लुटेरी और भ्रष्टाचारी सोच को उजागर करती है। भूपेश सरकार ने एक काम बहुत बढ़िया किया है, हर कांग्रेस कार्यकर्ता के घर पर भ्रष्टाचार का पैसा पहुंचाया है और उन्हें अनैतिक धंधा चलाने का रोजगार दिया।
प्रदेश में किस तरह से अराजकता व्याप्त है उसका एक छोटा सा उदाहरण कल भारतीय जनता पार्टी के जिला पंचायत सदस्य श्री खूबलाल ध्रुव ने जिला पंचायत की सामान्य सभा की बैठक में अपने ऊपर केरोसिन डाल ली। ये कैसी विचित्र बात है कि जो राशि केंद्र सरकार देती है पंद्रहवें वित्त आयोग की, उसको एक सभा में दो तरह के प्रस्ताव होते हैं कि कांग्रेस के सदस्यों को 35 लाख मिलेंगे और भारतीय जनता पार्टी के सदस्यों को 10 लाख रुपए मिलेंगे। माने क्या सीओ वहां की नियम पढ़ के नहीं आई है, या बहुमत के कारण होता है, या कांग्रेस सरकार अपने बहुमत के आधार पर जो निर्वाचित सदस्य हैं उनको भी उनके अधिकारों से वंचित करना चाहती है। ऐसी स्थिति chattisgarh बनने के बाद कभी भी नहीं बनी कि विकास कार्य की राशि जो केंद्र सरकार से आई है उसको दलगत आधार पर बांटा जाए। पंचायती राज के बारे में कांग्रेस सरकार का कोई दृष्टिकोण नहीं है। पैसे का दुरुपयोग, पैसे की बंदर बांट और उसको कमीशन में बेचना, विकास कार्य करना नहीं, कमीशन खा के उसको बेचना, ये कांग्रेस का चरित्र है। मैं मुख्यमंत्री जी को बधाई दूंगा कि उन्होंने करप्शन को, उन्होंने भ्रष्टाचार को हर कांग्रेसी तक पहुंचा दिया, हर नीचे के व्यक्ति तक पहुंचा दिया। और आज यदि राजनीति जो है कांग्रेस के हर सदस्य के लिए जीवन यापन का एक अच्छा व्यवसाय माननीय मुख्यमंत्री जी के संरक्षण में बन गई है। मैं भाजपा के सभी साथियों से कहूंगा कि तीन महीने बाद इस सरकार को हटाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगाएं, जान पर मत खेलें। अन्याय का अंत होता है, अत्याचार का अंत होता है। निश्चित रूप से।